Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप झारखंड के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। झारखंड में कब से लगेगा लॉकडाउन, कब से स्कूल हो रहे बंद, जाने हेमंत सरकार के विचार। झारखंड में कोरोना विस्फोट के कारण सरकारी और निजी स्कूलों में एक बार फिर से ऑनलाइन पढ़ाई होगी। बता दें ऑफलाइन पढ़ाई बंद कर दी जाएगी। स्कूली बच्चों को ऑनलाइन क्लास के लिए डिजिटल कंटेंट दिया जाएगा। कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार जनवरी के पहले सप्ताह में होने वाली बैठक में यह निर्णय ले सकती है। बता दें कोरोना की भयावह नहीं थमी तो सरकार इस पर नियंत्रण के लिए और सख्ती बढ़ा सकती है और लॉकडाउन पर भी विचार कर सकती है। आपको बता दें कि झारखंड में फिलहाल छठी से बारहवीं तक के स्कूल ऑफलाइन हैं। बच्चे स्कूल जाकर पढ़ाई कर रहे हैं, जबकि अन्य बच्चों की ऑनलाइन पढ़ाई चल रही है। हाल के दिनों में राज्य में कोरोना के बढ़ते मामलों से एक बार फिर ऑनलाइन पढ़ाई शुरू करने की नौबत आ सकती है। ऑफलाइन पढ़ाई बंद कर ऑनलाइन शुरू करने का निर्देश सरकार दे सकती है। झारखंड में 7 जनवरी तक मौसम साफ रहेगा। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि झारखंड में 7 जनवरी तक मौसम साफ रहेगा। तापमान ऊपर नीचे हो सकता है। अगले 48 घंटे तक कहीं-कहीं कोहरा छाया रह सकता है। तापमान में कोई बदलाव नहीं होगा। 3-4 दिनों तक न्यूनतम और अधिकतम तापमान शहरों का इसी तरह रहेगा। इसके बाद तापमान धीरे-धीरे बढ़ सकता है। मौसम विभाग ने पूर्वानुमान किया है कि गढ़वा, पलामू, लातेहार, चतरा, हजारीबाग, रामगढ़, बोकारो, रांची, खूंटी, गुमला और लोहरदगा में न्यूनतम तापमान 8 से 9 डिग्री सेल्सियस रह सकता है। वहीं झारखंड के सिमडेगा, पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां, गिरिडीह, देवघर और धनबाद आदि जिलों का न्यूनतम तापमान 10 से 11 डिग्री सेल्सियस हो सकता है। झारखंड में कोरोना के 1007 मरीज मिले, एक्टिव केस 3012। झारखंड में कोरोना के 1007 मरीज मिले हैं, जिसमें रांची से चार सौ पंचानवे, पूर्वी सिंहभूम 123, हजारीबाग 43, बोकारो 43, धनबाद 113, रामगढ़ 14, कोडरमा 47, पश्चिमी सिंहभूम 53, पलामू 5, देवघर 20, गुमला 4, गिरिडीह 6, लातेहार 4, खूंटी 23, गढ़वा 1, चतरा 3, गोड्डा 1, जामताड़ा 4 और दुमका से 3 मरीज मिले हैं। झारखंड में कब तक बढ़ेगा कोरोना संक्रमण, जाने एक्सपर्ट की राय। झारखंड में अगले 15 दिनों तक कोरोना के मामले ज़्यादा बढ़ेंगे, यानी 15 जनवरी तक विशेष रूप से एहतियात बरतने की जरूरत है। इसके बाद कोरोना केस घटने का अनुमान है। बता दें यह दावा शनिवार को स्वास्थ्य विभाग के राज्य महामारी विशेषज्ञ डॉक्टर प्रवीण कर्ण ने किया है। वह integrated disease service line programme के प्रभारी भी हैं। डॉक्टर प्रवीण कर्ण ने कहा कि झारखंड में ओमिक्रॉन का मामला अब तक नहीं आया है। जो वायरस है वह ज़्यादा खतरनाक नहीं।
स्वास्थ्य विभाग के राज्य महामारी विशेषज्ञ डॉक्टर प्रवीण कर्ण का कहना है कि WHO ने भी अनुमान लगाया है कि वायरस अब अंतिम चरण में है। वायरस 15 दिनों तक ज़्यादा लोगों में मिलेंगे, फिर हर्ड इम्यूनिटी डेवलप हो जाएंगे। टीका लेने वालों के लिए वायरस ज़्यादा घातक नहीं है। सीटी वैल्यू 25 के आसपास ही मिल रहे हैं। लोगों में हर्ड इम्यूनिटी डेवलप होते ही जाएगी, फिर यह स्वतः ही समाप्त हो जाएगा। खूंटी से पीएलएफआई एरिया कमांडर समेत पांच नक्सली अरेस्ट। झारखंड पुलिस को नए साल के पहले दिन नक्सलियों के खिलाफ बड़ी सफलता हासिल हुई है। बता दें, खूंटी जिले के कारा थाना क्षेत्र के बिरदा नहर के पास लेवी वसूलने के लिए पहुंचे पीएलएफआई के पांच उग्रवादियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। इनमें पीएलएफआई का एरिया कमांडर भी शामिल है। उनके पास से पुलिस ने हथियार भी बरामद किया है। बता दें, एसपी आशुतोष शेखर ने यह जानकारी दी। बता दें, खूंटी के एसपी आशुतोष शेखर ने बताया कि गिरफ्तार किए गए उग्रवादियों में पीएलएफआई का एरिया कमांडर सीलम गांव निवासी उमर, मुरही पिपरा टोली निवासी इम्तियाज शामिल हैं। झारखंड पंचायत चुनाव पर बोले ग्रामीण विकास मंत्री। झारखंड के संसदीय कार्य व ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने कहा कि अगर कोरोना का प्रकोप भयावह नहीं होगा तो मार्च 2022 से पहले झारखंड में पंचायत चुनाव होगा। इसके लिए पूरी तैयारी कर ली गई है। मंत्री आलमगीर आलम रांची से दुमका जाने के क्रम में शनिवार को धनबाद के पूर्वी टुंडी के मैरनवा टाड़ स्थित एक होटल में पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। बता दें, झारखंड के संसदीय कार्य व ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने कहा कि 29 दिसंबर को विभाग का रिपोर्ट कार्ड पेश किया गया था, जो दिसंबर 2020 में पंचायत चुनाव होना था, लेकिन कोरोना महामारी के कारण पंचायत चुनाव नहीं कराया जा सका। बच्चों में पुस्तक पढ़ने की आदत डालने की 100 दिनों तक चलेगा अभियान। सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों में पुस्तकें पढ़ने की आदत विकसित करने के लिए केंद्र के निर्देश पर झारखंड से भी 100 दिनों में पढ़े भारत अभियान चलेगा। बता दें, शनिवार से पूरे देश में शुरू हुआ यह अभियान 10 अप्रैल तक चलेगा। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद की निदेशक ने इसे लेकर पहले सभी शिक्षा जिला अधीक्षकों को दिशा निर्देश जारी कर दिया है। इस अभियान को अपेक्षा अनुरूप तीन समूह में बांटा गया है। पहले समूह में पहली कक्षा से लेकर दूसरी कक्षा, जबकि दूसरे समूह में तीसरी से पांचवी तथा तीसरे समूह में कक्षा छः से आठ तक के लिए सप्ताहवार गतिविधियां तय कर दी गई है। चूँकि वर्तमान में इस कक्षाओं से छठी से आठवीं तक के लिए खुले हैं, इसलिए इन कक्षाओं की गतिविधियां स्कूलों में संचालित होगी। झारखंड में जल्द ही 12 से ऊपर को भी लगेगा टीका। राज्य में नए वर्ष 2022 से स्वास्थ्य क्षेत्र में भी काफ़ी उम्मीदें हैं। बता दें, लगातार बढ़ रहे संसाधनों के साथ नए वर्ष में कोरोना से सुरक्षा दिलाने वाले कवच के रूप में वैक्सीन भी 12 वर्ष से ऊपर के सभी लोगों को लग जाने की उम्मीद है। बता दें, साल के पहले दिन से ही जहां किशोरों को वैक्सीन लगाने की प्रक्रिया शुरू हो गई है, वहीं 12 से 15 वर्ष के बच्चों का टीकाकरण भी जल्द शुरू होने की उम्मीद है। वहीं 18 साल से ऊपर आयु वर्ग के लोगों के लिए पहले से ही चल रहे टीकाकरण भी इस साल शत प्रतिशत पूरा होने की उम्मीद है। धान खरीद में फिसड़ी साबित हुआ झारखंड। राज्य में एक तरफ जहां किसानों के लिए तमाम सुविधाएं उपलब्ध कराने का दावा किया जा रहा है, वहीं दूसरी तरफ न्यूनतम समर्थन मूल्य पर अभी तक उम्मीद से कम ही खरीदी की गई है, जिससे किसानों को काफ़ी परेशानी हो रही है। बता दें, पहले पखवाड़े में धान खरीद को लेकर काफ़ी सुस्ती दिखी। वहीं 15 दिसंबर से शुरू हुए खरीद प्रक्रिया अगले 15 दिनों में सिर्फ 3.38 लाख क्विंटल धान की ही खरीद हो सकी, जो कि तय लक्ष्य 80 लाख क्विंटल का सिर्फ 4 प्रतिशत है। इस दौरान सड़सठ सौ नवासी किसानों ने अपने धान बेचे, जिसके एवज में उन्हें 15 करोड़ रुपए की राशि की भुगतान की गई है। बता दें, धान खरीद की प्रक्रिया में हजारीबाग जिला का अच्छा प्रदर्शन रहा है। सिमडेगा में श्रमदान से बन रहा खेल मैदान। नव वर्ष के उपलक्ष्य में हॉकी संघ के पदाधिकारियों ने सिमडेगा जिले के घोर नक्सल प्रभावित क्षेत्र रहे रसई प्रखंड के सुदूर गांव रंघू डेरा में पहल करते हुए युवा खिलाड़ियों के लिए मैदान तैयार करने की पहल शुरू की है। हॉकी सिमडेगा के अध्यक्ष मनोज कोनबेगी, कमलेश्वर मांझी एवं अन्य लोगों ने ग्रामीणों के साथ मंत्रणा करते हुए श्रमदान से मैदान बनाने का कार्य शुरू किया। बता दें, आने वाले दिनों में यहाँ खेलों का अभ्यास के साथ साथ प्रतियोगिताएं भी आयोजित होगी। तीसरी लहर से निपटने के लिए लोहरदगा में डॉक्टरों ने की खास व्यवस्था। लोहरदगा जिले के भंडरा प्रखंड के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में कोरोना संक्रमण की चुनौतीपूर्ण स्थिति से निपटने को लेकर तैयारी पूरी कर ली गई है। बता दें, लोगों को इस बार किसी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। ऑक्सीजन, दवा, बेड, ऑक्सीजन युक्त पाइपलाइन, चिकित्सक सहित तमाम सुविधाएं उपलब्ध है। विभाग कोरोना की तीसरी लहर से लड़ने के लिए पूरी तरह से तैयार है। इसके लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के सभी बेड में ऑक्सीजन पाइपलाइन बिछाने की प्रक्रिया पूरी कर ली गई है। झारखंड में नए साल में करे स्वदेश दर्शन। कोरोना संक्रमण काल में पर्यटन विभाग की कई योजनाएं प्रभावित हुई। इनमें केंद्र और राज्य सरकार की भागीदारी से स्वदेश दर्शन और प्रसाद योजना भी शामिल है। लेकिन 2021 में आखिरी महीने में एक बार फिर से इस योजना के तहत कार्य तेजी से शुरू किया गया है। उम्मीद है कि नए साल के अंत तक लोगों को इस योजना का लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। बता दें, स्वदेश दर्शन योजना को इको सर्किट टूरिज्म नाम से भी जाना जाता है। स्वदेश दर्शन योजना के तहत झारखंड के चार जिलों के पर्यटन स्थलों को विकसित किया जा रहा है, जिसमें लातेहार के प्रसिद्ध बेतला पार्क और मिर्चैया फॉल, नेतरहाट, रांची के गेतलसूद डैम, पूर्वी सिंहभूम के चंडीला डैम और सरायकेला दलमा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को इको सर्किट टूरिज्म में शामिल किया गया है।
झारखंड में बेहतर बिजली के लिए सरकार उठा रही ठोस कदम। झारखंड में बिजली वितरण ढांचा में सुधार करते हुए गुणवत्तापूर्ण आपूर्ति और लाइन लॉस में कमी लाने के लिए झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड ने दस हजार करोड़ का प्रस्ताव ऊर्जा मंत्रालय भारत सरकार को भेजा है। बता दें, राज्य के पंद्रह लाख घरों में बिजली का प्रीपेड मीटर लगाने की तैयारी शुरू कर दी गई है। कांटिया डालकर चोरी की गुंजाइश खत्म करने के लिए आवासीय कॉलोनियों में ग्यारह केवी के एलटी तारों को एबी केबिल और अंडरग्राउंड केबिल में बदला जाएगा। बता दें कि केंद्र सरकार ने बीते वर्ष अगस्त में ही हर घर में 2025 तक प्रीपेड मीटर लगाने के लक्ष्य के तहत नई योजना चला रही है। कक्षा 8वीं से 12वीं तक के पहले टर्म की परीक्षा पर संशय। कोरोना के बढ़ते मामले से अब 8वीं से 12वीं तक के पहले टर्म की परीक्षा पर भी संशय नजर आ रहा है। बता दें, सरकार एहतियातन परीक्षाओं के संचालन पर रोक लगा सकती है। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने 1 से 15 दिसंबर 2021 के बीच मैट्रिक और इंटरमीडिएट के पहले टर्म परीक्षा लेने का शेड्यूल जारी किया था, जबकि 10 से 25 जनवरी के बीच 8वीं, 9वीं और 11वीं के पहले टर्म की परीक्षा निर्धारित थी। ये परीक्षाएं ओएमआर सीट पर होनी है। बावजूद इसके झारखंड एकेडमिक काउंसिल में अध्यक्ष के नहीं होने से अब तक इन परीक्षाओं का संचालन नहीं हो सका और न ही निकट भविष्य में इसके होने की कोई संभावना दिख रही है। धन्यवाद। झारखंड में लॉकडाउन लगना चाहिए या नहीं, झारखंड में स्कूल कॉलेज बंद होना चाहिए या नहीं, हमें आप कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव अवश्य दें। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।